कि हर कोई चाहता है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हमें एडमिशन मिले, कहीं ना कहीं भी मिले, चाहे जम्मू में मिले चाहे हिमाचल में मिले, लेकिन सेंट्रल यूनिवर्सिटी में।
As a B H U student अगर आप कहीं वकालत करने जाते हैं तो क्या मतलब प्रायोरिटी मिलती है कि स्ट्रगल अभी भी वहीं पे है?
बात आप पकड़ लीजिए, अगर बी एच यू में वो है और सबसे बढ़िया जिसको हॉस्टल मिला है तो वो वाकई में दमदार है।
दमदार है, क्रीम स्टूडेंट है वो।
हाँ, ये नहीं है कि कोई भी मुँह उठा के आ गया, ऐसे नहीं आता है कोई भी। चार चार लाख लोग मतलब चार चार साल तैयारी करते हैं तब भी इंटरेस्ट नहीं निकलता था लॉ का।
एंट्रेंस एग्जाम पैटर्न बदल गया है, बदल गया है ना, थोड़ा उसकी भी जानकारी देते हैं।
हाँ,
कैसे, किस थ्रू हम पेपर के लिए अप्लाई कर सकते हैं बी एच यू?
अब लीगल पार्ट ट्वेल्थ का बंदा तो ट्वेल्थ तक के एग्जामों में कभी लीगल पढ़ेगा नहीं। अब ट्वेल्थ तक कौन I P C पढ़ता है, कौन सी आर पी सी पढ़ता है और कौन Contract और टॉट पढ़ेगा।
B L L B.
I D B I में करेंगे पचास हज़ार रुपया महीना मिलेगा, कचहरी में हम कितना पा जाएंगे?
लेकिन B L L B या एल एल बी करने के बाद बाईस तेईस साल की उम्र में जॉब मिल जा रही है, इससे बढ़िया क्या चाहिए। कौन नहीं चाहेगा कि क्या कहते हैं इतनी कम उम्र में जॉब मिले। लॉ दिखाई नहीं दिया। आर्ट्स और सोशल, क्योंकि आर्ट्स और सोशल इसलिए लाइमलाइट में रहता है क्योंकि थोड़ी भी बवाल हुआ वो एकदम खड़े होकर हल्ला कर देते हैं, तो उनको ये लगता है कि आर्ट्स और सोशल ही है ये।
भैया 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 लोग भैया लोग पहचान रहे हैं क्या?
हाँ, पहचान रहे हैं, सुना है आप।
ये लॉ फैकल्टी से भैया लोग पढ़ते हैं। भैया एक प्रश्न आ रहा है, बहुत बड़ा प्रश्न, लॉ फैकल्टी पढ़ने के बाद प्लेसमेंट मिलता है कि नहीं मिलता है?
बिल्कुल नहीं मिलता, नहीं मिलता।
बिल्कुल नहीं मिलता। वो बी एल एल बी हो, एल एल बी हो, एल एल एम हो, कुछ भी।
कोई भी कोई भी कोर्स नहीं मिलता प्लेसमेंट, इसीलिए थोड़ा सा टेंशन भी
और
ये गलत गलत बता रहा गलत बता रहा मैं बताता हूँ, आप सुनिए।
होता है कंप्लीट होने का। नहीं,
आता तो है ना यार, हर दिन आता तुमको प्लेसमेंट के लिए हर।
क्या कहते हैं प्लेसमेंट है, प्लेसमेंट सेल के लिए वैसे भी रजिस्ट्रेशन हो रखा है, अभी कंपनी आने वाली है, तुम रजिस्ट्रेशन करो तो सही। देखो टाटा आती है और एक दो कंपनी और आती हैं, हाँ I D B I B I है, तो
अभी I D B I भी आई है।
I D B I भी
हाँ, कंपनियाँ
तो प्लेसमेंट तो है लेकिन थोड़ा मतलब कम है, ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल ख़त्म है, लेकिन होता है, बढ़िया है।
लड़के एयर कम है, वो चाहते हैं।
कितना परसेंट बोल सकते हैं?
हाँ, लगभग पाँच से छः लोग हो जाते हैं एक साल में ना,
हम्म।
एक
और पैकेज भी पाँच छः लाख का उठा लेते हैं।
पाँच से छः लोग हो जाते हैं आउट ऑफ out of
दोनों कोर्स मिलाकर, B L L B और एल एल बी मिलाकर।
आउट ऑफ अब जितना भी रजिस्ट्रेशन होता होगा, जो लोग इंटरेस्टेड हैं, मतलब इस बार फोर्टी फाइव रजिस्ट्रेशन गए हैं।
जो रजिस्ट्रेशन मतलब होता है ना, जैसे कि आप मतलब कि पचास हुए उसमें से इतना हुए, नहीं, ये सिस्टम नहीं है कि कोर्स का कोर्स का मत देखिए, क्योंकि सब नहीं इंटरेस्टेड है ना। कुछ लोग चाह रहे हैं कि भाई हमको नहीं जाना वहाँ पे, बिल्कुल करते ही नहीं है।
देखिए लॉ फील्ड ऐसा है कि कॉर्पोरेट में बहुत लोग कम लोग जाना चाहते हैं, प्राइवेट सेक्टर में बहुत कम लोग जाना चाहते हैं। अब सबको जुडिशरी करनी है, किसी को लिटिगेशन में अपना प्राइवेट शुरू करना है, अपने पर्सनल शुरू करना है, किसी को एकेडमिक में जाना है, किसी को एल एल एम में अब करना है, आगे बढ़ना है।
हम्म।
अभी सब लोग जैसे हम लास्ट बैच है हम लोगों का, तो हमारे कुछ फ्रेंड लोग I L I में हो गए, कुछ कटिस में हो गया, कोई अभी भी सी यू ई टी का एग्ज़ाम मतलब आएगा उसमें है, आईलेट का इनका भी है, तो मतलब सब लोग L L M भी I D B हाँ
अभी जस्ट आज जैसे कि I D B I भी आई थी ना तो यार, उसमें आई थी तो क्या हुआ कि लोग वो नहीं किए थे, अप्लाई तक नहीं किए थे, तो दोबारा उसको एक्सटेंड करना पड़ा, तब जाके लोग अप्लाई किए हैं।
पैकेज क्या दे रही है I D B I?
तो लगभग सात लाख तक का है
हाँ सात का है।
Per annum सात लाख।
पर नहीं।
हम्म
हाईएस्ट पैकेज अब मैं
उससे पहले
हाँ, ये तो सर यही अभी इसी का आया है, I D B I का ही सात लाख का।
उससे पहले टाटा आई थी तो टाटा शायद पाँच या छः का था।
इससे पहले टाटा का था चार लाख रुपए का, पाँच लाख रुपए का।
हाँ, पाँच छः था बस।
पाँच से छः लाख।
हाँ, उसमें पिछली बार दो लोग हुए थे।
तो ये अच्छा, एक बार बताइए, आप लोग सीनियर है, निकल रहे हैं, मार्गदर्शन दीजिएगा, जो नए बच्चे आए क्या वो अपने आप को प्लेस्ड करें यहाँ से, प्लेसमेंट लें कि किसी और चीज़ों के लिए तैयारी करें और भी कहीं जाएं, ये प्लेसमेंट वेसमेंट ना लें यहाँ से?
नहीं, देखिए, जिसका इंटरेस्ट है वो ले, और जिसका इंटरेस्ट नहीं है तो उसको तो फोर्स नहीं किया जा सकता। अब आपको एकदम B L L B या एल एल बी करने के बाद बाईस तेईस साल की उम्र में जॉब मिल जा रही है, इससे बढ़िया क्या चाहिए? कौन नहीं चाहेगा कि क्या कहते हैं इतनी कम उम्र में जॉब मिले।
जो फाइनेंशियली अगर मजबूत है तो उसके लिए है कि अपना पढ़े, तैयारी करे, जुडिशरी का करे।
क्या कि इंटरेस्ट का भी बात है ना इस
जैसे एकदम नीड है कि नहीं अब चाहिए ही चाहिए, तो वो जॉब कर सकता है।
I D B I में करेंगे पचास हज़ार रुपया महीना मिलेगा, कचहरी में हम कितना पा जाएंगे?
देखिए, जो न्यू कमर होते हैं उनके लिए कचहरी में आप ये तो कह नहीं सकते कि पचास हज़ार एकदम ही मिलने लगेगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा। वो अपने को इस्टेब्लिश करने में ही तीन साल लग जाते हैं नॉर्मली।
ये है कि
किसी के जाके मतलब किसी सीनियर के नीचे जाके काम करना होगा।
As a B H U student अगर आप कहीं वकालत करने जाते हैं तो क्या मतलब प्रायोरिटी मिलती है कि स्ट्रगल अभी भी वहीं पे है?
जो यहाँ के एलुमनी हैं उनके अंडर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसकी प्रायोरिटी मिलती है,
मिलती मिलती है
नहीं, प्रायोरिटी मिलती है अगर कोई अगर अच्छा एडवोकेट है।
पर ये नहीं, लेकिन ये नहीं है कि आपको कुछ आता नहीं है और आप प्रायोरिटी चाह रहे हैं तो नहीं मिलेगा।
हाँ, अगर कोई अच्छा एडवोकेट है, अगर देख, जा, देखते हैं कि अगर बी एच यू से आप पढ़ कर आए हैं तो प्रायोरिटी मिलती है।
क्या बोल रहे हैं भैया?
वो थोड़ा सा रिस्पेक्ट ज़्यादा करते हैं, उनको लगता है कि नहीं यहाँ का बच्चा आया तो नॉलेज होगा इसके पास और प्रैक्टिस में अच्छा कर सकता है।
अच्छा, और जनता बिलीव करती है बी एच यू के वकालत पे कि हमारा वकील कोई बी एच यू का हो?
बिल्कुल बिल्कुल करती है। हम खुद देखे हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, बनारस कचहरी में, या फिर हमारा घर गया हुआ वहाँ भी देखते हैं कुछ लोग बी एच यू के एलुमनाई है वहाँ पे, तो दिखता है, फ़र्क दिखता है।
अब हम लोगों ने ना अभी इतनी देर तक ऐसी बातें की हैं कि प्लेसमेंट ना के बराबर है और वो बेकार है, नहीं लेना चाहिए, तो फिर भी यहाँ का एलुमनाई बहुत ऊंचे ऊंचे जगहों पे बैठा हुआ है।
नहीं। देखिए प्लेसमेंट का इसीलिए तो प्लेसमेंट देखिए दो दो चीज़ है, प्लेसमेंट और आपका इंटरेस्ट दूसरा चीज़ है।
मतलब हम्म
आप प्लेसमेंट क्या चाहते हैं, जैसे कोई सब नहीं, हम ही जैसे हैं तीन लोग खड़े हैं, तीन लोग नहीं चाहते थे प्लेसमेंट, आज तक ना तुम्हें टाटा में दिया ना तो आई डी बी आई में। भाई जब दोगे तब तो होगा, प्लेसमेंट कैसे होगा? आप उसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, मैं तो तैयारी में इंटरेस्ट ले रहा हूँ, या ये है ये है I L I जाना चाह रहे हैं, या कोई कहीं जाना चाह रहा है, मतलब आगे पढ़ना चाह रहे हैं।
हम्म बी एच यू से कोई एलुमनाई आपके फैकल्टी के कि हाँ बहुत तगड़े जगह पे हैं?
उनका नाम बताया
बिल्कुल, प्रदीप राय सर, उनके अंडर मैंने इंटर्नशिप किया है फरवरी में एक महीने का। अभी वो सुप्रीम कोर्ट के वाइस प्रेसिडेंट हैं, तो बहुत बड़े अभी प्रेसिडेंट है बिल्कुल।
अच्छा, अभी तत्काल में है वो।
दूसरी बार चुने गए हैं।
वो भी सेकेंड टाइम इलेक्ट हुए हैं वो।
अच्छा, और ये गोगोई साहिब पे आप क्या बोलना चाहेंगे, कुछ बोलना चाहेंगे?
रंजन गोगोई सर,
हाँ,
वही साहब जो अभी वो सांसद
उनके बारे में क्या
उन्होंने
सांसद हुए हैं।
बोले, सही
अपना अपना काम छोड़ करके पॉलिटिक्स ज्वाइन करना सही समझा है, क्या ये सही होता है?
तो उनके ऊपर ना
अब देखिए,
पॉलिटिक्स में ऐसे लोग आएंगे तो क्या पॉलिटिक्स आगे बढ़ेगी, एक जागरूक समाज फैलेगा क्या? मतलब पढ़े लिखे एजुकेटेड लोग हैं, गोगोई जैसे लोग।
दो पहलू हो सकते हैं। एक एक ये भी सही है कि अगर कोई जुडिशरी से अगर पॉलिटिक्स में आ रहा है तो इम्प्रूवमेंट तो होगा। अगर कोई लीगल सेक्ट या कोई भी जैसे लॉज बन रहे हैं जिसमें इतने सारा डिस्क्रिपेंसी होता है या उसका असर नहीं हो पाता लोगों का, तो उसमें तो हमें लग रहा है कि बेनिफिट होना चाहिए।
हम्म
बस ये मायने रखता है कि जब वो डिसीजन लिख रहे थे तब उन पे किसी पार्टी का प्रभाव ना रहा हो।
अगर
ना रहा।
ये है
अब वो क्या कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद तो वो कुछ भी, हाँ वो इंडिविजुअल उनकी थॉट्स हैं, वो कुछ कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन जब वो एज अपॉइंटेड थे वहाँ पे तब उनको ध्यान देना चाहिए था उस चीज़ पे, उनका पार्टीबाजी नहीं होनी चाहिए जुडिशरी में।
अब तो रिटायर हो गए। हाँ तो हाँ, बाकी वो तो उसके बाद वो क्या किए हैं उससे मतलब नहीं है। उसके बाद तो है इनका इंटरेस्ट था ना पार्टी में आने का, इसलिए
सिक्योर है हमारा फ्यूचर भैया यहाँ से पढ़ने के बाद।
सिक्योर है, इसमें तो कोई डाउट नहीं।
बिल्कुल सिक्योर है, बहुत हंड्रेड परसेंट सिक्योर है। यहाँ का एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जो क्या कहते हैं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कर रहा हो, हर कहीं ना कहीं आपको हर फील्ड में मिल जाएगा अच्छे से अच्छा।
ये है ये है कि बी एच यू से पढ़ाई करने के बाद बंदा कुछ ना कुछ कर लेगा, कहीं भी जाकर किसी अच्छे जगह पे कुछ ना कुछ इन फ्यूचर कर लेगा वो।
पढ़ाई के साथ साथ बी एच यू बहुत सारी चीज़ें सिखाती है अपने छात्रों को, एक जीवन जीने का तरीका, जीवन शैली, बहुत सारी चीज़ें हैं।
हाँ वही चीज़ है ना।
बोलते बोलते शाम हो जाएगी, नहीं पता चलेगा।
भाई मुझको जैसे मैं मैं स्विमिंग कर मतलब इच्छा थी हमेशा से, तो मैं अच्छा मतलब स्विम कर लेता हूँ, जितना होता है breast stroke, free style, butterfly, जितना होता है सब मतलब ठीक ठाक कर लेता हूँ। तो लगता है बी एच यू नहीं सिखाया है ऑब्वियस।
बी एच यू ने सिखाया क्या स्विमिंग वाला जो कोर्स?
हाँ
मैं दोस्तों आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, उस पर काम किया गया है, उसको देखिए, ज्वाइन करिए।
तो इसलिए अच्छी चीज़ें हैं। देखिए हाँ, जो चीज़ है अच्छी है, उसमें कोई डाउट नहीं करना है।
जिम्स है, स्विमिंग है, और भी सारा इतना सारा ग्राउंड है खेलने के लिए, हर एक हॉस्टल में दिया गया है खेलने के लिए, क्रिकेट है, बैडमिंटन है, हर एक चीज़ दिया गया है। तो
हॉस्टल में खाने पीने की सुविधाएं
हाँ, लगभग सब जगह सही है। पचास रुपये में इतना बढ़िया खाना मुझे नहीं लगता कि हॉस्टल के बाहर कहीं मिल सकता है।
और यहाँ पे जो फीमेल लड़कियाँ हैं क्या वो सेफ हैं? कोई ऐसे इंसिडेंट्स केस नहीं सुनाई देता?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेफ है, यहाँ पे कुछ हुआ ही नहीं आज तक ऐसा कुछ, कोई नहीं,
कुछ नहीं हुआ।
हम लोग तो तीन साल से हम लोग को तो नहीं पता चला किसी लड़की कोई यहाँ छेड़ा वड़ा हो कुछ भी।
कुछ तीन साल से है कोई इंसिडेंट नहीं।
हम ये प्रश्न बार बार रखते हैं, ऐसा नहीं है कि हमें नीचा दिखाना है बी एच यू, क्यों दिखाना है, काम कर रहे हैं हम इस पे भाई। हम ये बताना चाहते हैं कि इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं कि गांव में लोग जाने की लड़कियां सिक्योर है वहाँ पे, बहुत बढ़िया जेड प्लस सिक्योरिटी है भाई बी एच यू में, पूरा बाउंड्री के अंदर है कि नहीं है, लोग आए
हम्म
देखिए है इसमें सिक्योरिटी है
पढ़े हैं।
हर जगह गार्ड्स है तो कोई तो
इतना, मतलब थोड़ा तो हो सकता होगा कहीं सुनाई नहीं दिया, लेकिन हुआ है एकदम सिक्योर है।
और देखिए कभी एक कोई मामला जब सत्रह की घटना को लेके बैठ जाएं और जीवन भर उसी को लेके बैठे रहें तो वो बहुत गलत चीज़ है। अब सत्रह के बाद से कोई भी एक घटना बता दीजिए जो कोई भी एक केस भी रजिस्टर्ड हुआ हो,
गलत चीज़ है।
हम्म
उठा के देखिए ना। अगर आप
उसके बाद कोई ऐसा बड़ा धरना नहीं हुआ, छोटा भी धरना लड़कियों पे नहीं हुआ।
नहीं,
कभी नहीं, ऐसा कुछ नहीं
लड़कियों को
क्योंकि हाँ सही है।
हुआ।
लेकर तो आज तक कुछ हम सुने ही नहीं पिछले तीन साल में जब से है यहाँ।
इवन साइबर लाइब्रेरी रात में पूरा सुबह पाँच बजे तक खुलती है और मुझे लगता है कि कम से कम थर्टी परसेंट स्ट्रेंथ लड़कियों की है उसमें।
थर्टी परसेंट।
रात में, रात में काफ़ी आप आएंगे तो देखिएगा, और काफ़ी मतलब बिल्कुल भी आप ऐसा नहीं लगेगा कि लड़कियों को क्या कहते हैं रात में आने से रोका जा रहा है या कुछ भी।
सिक्योर सिक्योरिटी है तभी तो सही बात है
इंडिविजुअल उनकी अपनी बिल्कुल
अच्छा, ये जो लाइब्रेरी खुला है उस पर एग्रीकल्चर की लड़कियां या फिर एम सी एम बी ए की लड़कियां, ये सब लड़कियां जो प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए दूर दूर से आती हैं, उनका कहना है कि सिर्फ लाइब्रेरी में आर्ट्स और सोशल के बंदे ही रहते हैं, पूरा भरा रहता है और कोई नहीं रहता।
भाई, जो इच्छा आप और
वो ऐसा देखिए, वो जिन लोगों को देखेंगे उनको वही दिखाई देगा।
हाँ, कहते हैं अच्छे नहीं होते आर्ट्स वाले स्टूडेंट।
हम लॉ आर्ट्स और सोशल के दिख गए, आप जाके देखेंगे तो ए पी ओ का एग्जाम लगा पड़ा है, कम से कम पचास से साठ लड़के क्या कहते हैं लॉ के हैं, लॉ दिखाई नहीं दिया।
लॉ
आर्ट्स और सोशल, क्योंकि आर्ट्स और सोशल इसलिए लाइमलाइट में रहता है क्योंकि थोड़ी भी बवाल हुआ वो एकदम खड़े होकर हल्ला कर देते हैं, तो उनको ये लगता है कि आर्ट्स और सोशल ही है ये सब,
जबकि सब जो पढ़ने वाले वहाँ पे हैं, आप इच्छा है तो आप भी आइए, सब पढ़ेंगे।
सब पढ़ते हैं। और
ऐसे हाँ
सबके लिए
डिपेंड करता है किसका एग्जाम नियर बाय आ गया हो तो उसके
हाँ बस वो चीज़ है,
और हाँ मतलब आप ये देखिए, नेट तो सबका ही लगा हुआ है, तो नेट में तो ये नहीं है कि आर्ट्स और सोशल ही देगा, सब लोग देंगे।
हिसाब से लोग वहाँ पे पढ़ते जा रहे हैं।
किसी का रेट लगा हुआ है, किसी का नेट लगा हुआ है, किसी का कोई जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है वो पटवारी के लिए बैठा है, कोई किसी।
हम्म हम्म, कल पेपर है नेट का,
हाँ कल पेपर है, कल रेट का पेपर है सर,
इसीलिए तो रेट का है।
रेट का, research entrance test B H U का अपना।
हाँ रिसर्च
बी एच यू का अपना रेट का पेपर है कल।
अच्छा ये बताइए, सारा कुछ बातें हो गई, ये जो इतने प्लेसमेंट की बातें की, इतने कोर्सेज की बातें की, फैकल्टी की बातें की, हम किस कोर्सेज के बारे में बात कर रहे थे अब दर्शकों को ये भी बता दिया जाए। B L L B, L L B, L L M, सारे लॉ फैकल्टी के हमने रिव्यू किया, बातें किया। एंट्रेंस एग्जाम पैटर्न बदल गया है, बदल गया है ना, थोड़ा उसकी भी जानकारी देते हैं, कैसे किस थ्रू हम पेपर के लिए अप्लाई कर सकते हैं बी एच यू में।
हाँ देखिए, यू जी के लिए सी यू ई टी करा रहा है और पी जी भी इस बार से लॉ फैकल्टी में एल एल एम को भी उसी में सी यू ई टी के तहत ला दिया गया है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में। दो कॉलेज मतलब दो यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो सी यू ई टी के तहत अभी नहीं है, शायद अगले साल से हो जाएं। डी यू को अलग रखा गया है और इलाहाबाद विश्वविद्यालय को, यहाँ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की बात हो रही है।
इलाहाबाद को भी अलग रख दिया इन लोगों ने,
इलाहाबाद यूनिवर्सिटी अपना पेपर खुद कंडक्ट करा रही है हर बार की तरह, डी यू भी अपना पेपर खुद कंडक्ट करा रही है एल एल एम का, और यू जी के सारे कोर्सेज सेम एक में आ गए हैं।
अपना खुद करा रही है।
एक में आ गया।
ठीक है, अब वही पैटर्न है, थोड़ा सा सिलेबस लैंग्वेज पे थोड़ा फोकस किया है एन टी ए ने सी यू ई टी के तहत, बाकी तो सेम सिलेबस रहेगा।
हाँ
थोड़ा
जो पहले बी एच यू का सिलेबस था L L B B L L B वाला, वही सब पेपर रहेगा।
यू जी का सेम सिलेबस है लेकिन लैंग्वेज पे थोड़ा फोकस किया गया है, मेंटल एबिलिटी को थोड़ा बढ़ा देंगे, रीजनिंग को थोड़ा लेवल में लाके दोनों को सिमिलर कर देंगे, और
हाँ
बाकी लीगल तो वही है,
लीगल तो वही रहेगा।
अच्छा, ये जो मैथ जी के जी एस आजकल पूछा जा रहा है पेपरों में, क्यों पूछा जा रहा होगा इतना?
जो लीगल
देखिए ये कोई आप अब ये
मेंटल एबिलिटी के लिए पूछा
देखिए, मेंटल एबिलिटी
देखिए,
जाता है ना, आपकी कितना
ज़रूरी है बच्चों का। अगर ठीक है सिर्फ लॉ ही पढ़ रहे हैं, लॉ का ही कर रहे हैं, तो बस एक होता है रटने का तरीका, जो बस रटे जा रटे जा रहा है। कुछ अपना दिमाग भी यूज़ करना चाहिए, जैसे रीजनिंग हो गया, मैथ्स हो गया, तो कुछ उसमें मेंटल कैपेबिलिटी लगता है, तो इसलिए
अगर आप सोशल साइंस में जाना चाहते हैं तो खाली आपको सोशल साइंस के ही टॉपिक्स नहीं क्लियर होने चाहिए, आपको मेंटल एबिलिटी भी आनी चाहिए, रीजनिंग भी आना चाहिए। रीजनिंग का तात्पर्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी इसलिए था कि वो चाहते थे कि आपका क्या कहते हैं सोचने की तर्क शक्ति बहुत अच्छी रहे।
डिसीजन मेकिंग पावर अच्छी।
पावर अच्छी रहे। अब
एक किस्सा हो गया था, वो भी बहुत अच्छा किस्सा था। एल एल बी पिछले की पिछले साल में एल एल बी के एंट्रेंस एग्जाम के पेपर में लॉ का एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा था, सिर्फ math, G K, G S, mental ability.
ऐसा नहीं था, वो कॉन्स्टिट्यूशन से ज़्यादा आया था यार।
एल एल बी में नहीं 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 वो, वो उसको लॉ एक पार्ट होता है, लीगल पार्ट।
हम लोग जब दो हज़ार
हम्म
अब लीगल पार्ट ट्वेल्थ का बंदा तो ट्वेल्थ तक के एग्जामों में कभी लीगल पढ़ेगा नहीं।
हम्म
अब ट्वेल्थ तक कौन I P C पढ़ता है, कौन सी आर पी सी पढ़ता है और कौन contract और टॉट पढ़ेगा।
B L B
B L L B नहीं, एल एल बी की अगर बातें करें
L L B के
हाँ, अगर तो एल एल बी भी तो मतलब ग्रेजुएशन में है, graduation में अगर लॉ से जुड़ा हुआ नहीं है आपका,
वही। अच्छा, L L B P G course नहीं है ये?
देखिए मैं बता रहा हूँ ना, यहाँ नहीं
नहीं नहीं, ये यू जी कोर्सेज है, यू जी कोर्स है। इसके बाद आप एल एल एम करेंगे तो पी जी में काउंट होगा।
वहाँ पे है, लेकिन डी यू में
अगर डी यू को उसको देखा जाए तो वो उसको पी जी में काउंट करता है।
पी जी मानता
क्योंकि हमारा भी तीन दिन पहले क्वेश्चन था कि जो B H U L L B है ये यू जी है या पी जी है, तो ये यू जी है।
यू जी
यू जी जैसे बी एड भी यू जी है, वैसे एल एल बी भी।
हाँ, मतलब जिस हाँ
इसलिए कहा जाता है डबल ग्रेजुएशन करना, इसीलिए
C U C C U E T जो हो रहा है भैया, क्या लगता है कि अच्छे लोग आएंगे, ब्रांडेड लोग अब, कि वही घिसे पिटे लोग जैसे आ रहे हैं, बढ़िया बैच
घिसे भी कैसे कर सकते हो?
घिसा हुआ कोई नहीं है बी एच यू में, कोई भी घिसा हुआ नहीं है, ये बात आप पकड़ लीजिए। अगर बी एच यू में वो है और सबसे बढ़िया जिसको हॉस्टल मिला है तो वो वाकई में दमदार है।
दमदार है, क्रीम स्टूडेंट है वो।
हाँ, ये नहीं है कि कोई भी मुँह उठा के आ गया, ऐसे नहीं आता है कोई भी। चार चार लाख लोग मतलब चार चार साल तैयारी करते हैं तब भी इंटरेस्ट नहीं निकलता था लॉ का। और कुछ लोग हैं जो इंटेलिजेंट मतलब इंटेलिजेंट हैं, आ रहे हैं, मेहनत करते हैं,
तो जिनको हॉस्टल मिलता है वो दमदार है।
हाँ दोनों
दमदार वो भी हैं।
उनकी रैंकिंग अच्छी होती है।
हैं, दोनों हैं, ऐसा
मतलब सीटें तो बहुत कम है हॉस्टल्स में।
सीटें देखिए, हाँ हॉस्टल में सीटें कम है तो ऊपर अपर जो रहेंगे जिनकी रैंक अच्छी रहेगी
हाँ, पर मतलब उनका कहने का मतलब है कि क्रीम, मैंने बोला क्रीम, क्रीम हमेशा ऊपर रहता है और थोड़ा ही रहता है, ज़्यादा नहीं रहता। तो
वो तो दमदार हैं ही। मैं बाकी लोगों को भी ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल बेकार है, यहाँ है तो बढ़िया है।
लेकिन हॉस्टल हॉस्टल के हंड्रेड परसेंट नहीं कर देना चाहिए।
देखिए अब जो विश्वविद्यालय कोशिश तो कर ही रहा है।
नहीं कर तो देना चाहिए लेकिन।
अब पहले बड़ा बड़े हॉस्टल हुआ करते थे, अब स्ट्रक्चर
देखिए, जब इससे पहले का जब लॉ कोर्स था ना,
हाँ
अपार्टमेंट टाइप बनने लगे हैं।
जब अगर दो हज़ार पंद्रह के पहले का देखा जाए तो हॉस्टल्स एल एल बी में बहुत कम थे, ओनली भगवान दास ही था, चाणक्य का ही बहुत कम था।
हाँ,
लेकिन अब जब उन्नीस का बात करें तो चाणक्य ही बन गया है, तो अभी पहले सीटें बहुत बढ़ गई है। तो ये ये नहीं कह सकते कि सीट कम है, अब सीट बढ़ गई है पहले से मुकाबले।
पहले से हॉस्टल की कैपेसिटी थोड़ी स्ट्रांग हुई है।
और जो आपका वो क्वेश्चन था कि मतलब कि लॉ के क्वेश्चन नहीं आए थे, लीगल का क्वेश्चन ये नहीं कह सकते नहीं आया था, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन का कितना क्वेश्चन आया था वो लॉ के ही अंतर्गत है।
बहुत कंट्रोवर्सी हुई थी इस पे
हाँ, इसलिए लोग तो सोच रहे हैं कि नहीं पच्चीस
नहीं
कुछ मीडिया
क्वेश्चन,
देखिए, आप किसी
चैनल।
हाँ वो उस पर जाइए, लीगल था वो।
और बहुत से चैनल हैं जिन्होंने एन टी ए को बहिष्कार करो, ये करो, फलाना करो, ये सब कार्यक्रम हुए।
हाँ
देखिए अगर वो करा रहा है तो बहुत अच्छे से करा रहा है, किसी भी पेपर के लीक होने की घटना सामने नहीं आती, कुछ नहीं होता, बिल्कुल सब।
हाँ, अभी हुआ कहाँ भैया?
नहीं, पिछला वाला भी तो एन टी ए से ही तो हुआ था, ऐसे कोई दिक्कत नहीं आती है।
पिछला वाला, हाँ पिछला वाला एन टी एस।
अब प्रोसीजर है, नया नया सब अपना रहे हैं तो कुछ तो और मतलब परिवर्तन आएंगे ही, सिलेबस बदल रहा है, अब सी यू ई टी ने भी अपना सिलेबस बढ़ा दिया है, जाएंगे।
कम से कम पूरे भारत से हर जगह हर जगह लोग तो जाएंगे पूरे भारत से, इधर जिसको जहाँ इच्छा हो वहाँ पहुँच गया। ऐसे क्या है, उसका फॉर्म डालो उसका फॉर्म डालो, ये करो करो, इस सब के लिए तो फायदेमंद है यार।
हाँ, एक मतलब मात्र छः सौ रुपये में हम दस बारह यूनिवर्सिटी को एक साथ अप्लाई कर सकते हैं।
More than twenty.
More than twenty.
हाँ, मोर देन ट्वेंटी।
ये आ, मतलब सी you C E T में मतलब उसके वेबसाइट पे बीच बीच में और भी यूनिवर्सिटियाँ जोड़ी जा रही हैं, सिलेबस जोड़ा जा रहा है।
पॉजिटिव चीज़ें
हाँ हाँ हाँ।
मतलब डेट आ चुका और बीच बीच में सारी चीज़ें जोड़ी जा रही हैं। फिर।
कारण क्या है कि जो मान लीजिए स्टेट यूनिवर्सिटीज़ है, वो अपना क्या कहते हैं एंट्रेंस कराना चाहती है, तो उसने अपने आप को उससे अटैच कर दिया है कि आप उसी पे हमारी मेरिट डिसाइड कर दीजिएगा, हम उसी से एडमिशन ले लेंगे, काउंसलिंग करा लेंगे। अब उसमें उनका भी फ़ायदा है, नहीं तो उनको अपना पेपर बनाना पड़ेगा अपने हर एक सब मतलब कोर्स का, और अपने से ही कंडक्ट कराना पड़ेगा।
एक डाटा बोलती है कि पंजाब यूनिवर्सिटी में किसी ने नहीं टिक किया, किसी ने अप्लाई नहीं किया पंजाब यूनिवर्सिटी के लिए।
नहीं तो मैं मैं अधिकतर इस बात को जानता हूँ कि जिस लोगों ने जिसने भी फॉर्म भरा है उसने ऑल किया है।
आल कर देते हैं।
बहुत रेयर पर्सन होगा जिसने क्या कहते हैं पार्टिकुलर यूनिवर्सिटीज़ को टच किया होगा, क्योंकि हर कोई चाहता है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हमें एडमिशन मिले, कहीं ना कहीं भी मिले, चाहे जम्मू में मिले चाहे हिमाचल में मिले, लेकिन सेंट्रल यूनिवर्सिटी में मिले। और ये बहुत ही अच्छी पहल है, मैं इसको मतलब बिल्कुल सी यू ई टी के तहत जो ये शिक्षा व्यवस्था को एक साथ लाया जा रहा है, सारे एडमिशन टेस्ट को एक साथ
एन टी ए एक अच्छी पहल है। हाँ
बिल्कुल पॉजिटिव चीज़ें हैं इसमें।
किया जा रहा है, ये बिल्कुल पॉजिटिव चीज़ है।
चलिए,
भैया नाम बता करके जाइएगा नहीं
अब हम लोग चलते हैं, नहीं तो हमारी सीट चली जाएगी। मेरा नाम कुलदीप यादव है, मैं law faculty final year, final हो गया मतलब।
मेरा नाम शुभम कुमार है, मेरा फाइनल ईयर है लॉ फैकल्टी का।
भैया, बहुत एकदम घबरा करके देखे थे हमको वहाँ फेयरवेल में जो हम लोग शूट कर रहे थे ना, <laughs> थोड़ा छोटा सा क्लिप इनका लिया गया था। और आपका नाम भैया?
मैं किशन सिंह हूँ, लॉ फैकल्टी मेरा फाइनल है। मैं।
वीडियो वो हमारे चैनल का सबसे टॉप वीडियो है, देखिए थोड़ा सा B H U student life. मिलेंगे एक नए वीडियो में नए अंदाज के साथ। कोई अगर क्यूरी हो आपको तो कमेंट में पूछिएगा, फिर कोई मिलेगा तो ऐसे ही डिस्कस करेंगे। जय हिंद, जय भारत।